हाई फ्रेंड्स मैं अपने रोसन माला ब्लोग में आप सभी को स्वागत करता हूं तो आज सूबा के सारे साथ बच चुके हैं और हमें सत्तर घाट के सरी नाथ मंदिर के पास जाना है और हम अपने आज मा के साथ जा रहे हैं मंदिल तो रास्ते में ये राजा पटी है आप लोग वीडियो में देख सकते हैं ये राजा पटी है और राजा पटी ये गोलंबर है आप लोग देख सकते हैं यहां बाबा साहब भीम रावंबेटकर की प्रतिमा लगी हुई है और यह प्रतिमा बीच में अस्तापित है यहां पल सरकें हैं इधर हम अपने गाउं से लोट रहे हैं च्छपड़ा से अमनोल से और यहां पर यह गुलंबर है और यह गुलंबर आगे जो चली जाती है सत्तर घाट यह सरक जो है ठिक हम सामने जहां खड़े हैं यह सत्तर घाट चली जाती है और अभी हम जिस प्रसंग को आप लोग को दिखाने जा रहे हैं वो मेरा प्रसंग है कि जो 2020 में या 2021 में जो बाड़ आई थी उसका नजारा हम एक बार आप लोग को दिखाना चाहते हैं अभी उस जगपल सरकार ने क्या व्यवस्ता किया है यह जो सामने वीडियो में आप लोग जो देख रहे हैं यह जो पूल बनी हुई है यह पूल उस बाड़ में पूर्ण रूप से छतिगरस्थ हो चुकी थी पानी इतनी तेज बहाव थी पानी की धारा थी कि यह पूल छतिगरस्थ हो चुका था लेकिन अभी अभी सब चीज ठीक ठाक हो गया है आप लोग देख सकते हैं बन गया है और सरक के आरी आरी जो है बड़ा बड़ा पत्थर बैठा दिया गया है जिसे कि पानी का जो बहा हो तो इस सरक को छतिगरस्थ ना करने सके मिटी को बहा करके जो सरक काट देता है पानी उसको नहीं काट सके तो यह सरकार का एक बहुत अच्छा कदम है आप लोग देख सकते हैं जो पूल छतिगरस्थ हुआ था वो आज बन के पुर्ण रूप से तयार है और इसका चौरी करन भी हुआ है पर के जो पूल बनी है काफी चौरी सरक पूल बनी है आप लोग वीडियो में यह देख सकते हैं यही वह पूल है जो 2020-2021 में जो बाड आई थी उस बाड ने छतिगरस्थ कर दिया था इस सरक को तो एक सरकार का बहुत अच्छा पहल है इस पर हम सरकार को धन करने बात देना चाहते हैं कि यह पूल के दोनों साइड यह देख सकते हैं वीडियो में पत्थर बिछा रखा है जिससे की पानी छतिगरस्थ नहीं करने सके इस सरक को और पूल के ठिक बिप्रित साइड में भी अभी पत्थर बिछाने का जो है सिलसीला चल रहा है आप लो करें पूल को छतिगरस्थ नहीं करें इसलिए सरकार ने पत्थर बिछा दिया है तो यह एक सरकार का बहुत ही सराहनिय कदम है मैं सरकार का सरकार को बहुत-बहुत धन्यबाद देता हूं और वीडियो में आप लोग बने रहें यह वीडियो कैसा लगा आप सभी हम इस चैन को आगे बढ़ाएं बहुत-बहुत धन्यबाद सब लोग का अभार